नमस्कार, Maths for Olympiad series की यह नौवी वीडियो है, और इस वीडियो में जो हमने प्रेस्ट लिया है, वो है, इफ, A raise to the power X is equal to, B raise to the power Y is equal to, C raise to the power Z, and B square is equal to AC, then the value of Y will be, और यहाँ पर चार option दिया गया है, मैं इस option को नहीं पढ़ रहा हूँ, अगर हिंदी में इस प्रेस्ट को हम कहें, तो यदि A raise to the power X, या, sorry, A का घात X बराबर, B का घात Y बराबर, C का घात Z, तथा B square बराबर AC, तो Y का मान होगा, तो यहाँ पर हमें Y का मान दिकानला है, दो यहाँ पर equation दिया हुआ है, और Y का मान दिकालना है, तो आई यह से solve करते हैं, तो जब भी इस तरह का question हम लोग solve करते हैं, तो जो given होता है, वही से सुरू करते हैं, तो यह जो given है, हमारा यही से सुरू करते हैं, A raised to the power X is called to, B raised to the power Y is called to, C raised to the power Z, यह even है, तो हम यह assume कर लेते हैं, कि यह is called to K, एक constant, तो इससे हमें क्या मिलेगा, A raised to the power X is called to K, और A is called to K raised to the power 1 by X, तो ठीक इसी तरह से, B is called to हो जाएगा, K raised to the power 1 by Y, और C is called to हो जाएगा, K raised to the power 1 upon Z, अब हम यह दूसरा वाला जो दिया हुआ है, B square is called to AC, इसे लेते हैं, B square is called to AC, और यहाँ से हम A, B, C का जो वैल्यू है, यहाँ पर put up करेंगे, तो B का यहाँ पर है, K raised to the power 1 by Y, तो यहाँ पर हम लिखते हैं, K raised to the power 1 by Y, और इसका whole square, अब एका है, K raised to the power 1 by X into, K raised to the power 1 by Z, अब एक law of exponent हम देखते हैं, वो यह है, A raised to the power M, और whole exponent इसका आ जाता है, M, तो अब हम इसको, इसका, यह ऐसा होता है, लॉक एनुसार, यह multiply हो जाता है, M, तो यहाँ पर हम देख रहे हैं, यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ हो जा रहा है, K raised to the power 2 upon Y, इसका whole square, अब देखे, यहाँ अब दूसरा law ले रहे हैं, वो है, A raised to the power M into, A raised to the power N, यहाँ पर देखे, दोनों का base एक है, और यह multiply हो रहा है, तो ऐसी स्तिती में क्या हो जाता है, इसका जो exponent है, वो add हो जाता है, A raised to the power M plus N, तो यहाँ पर भी वही होगा, base दोनों का K है, तो यह हो जाएगा, 1 upon X plus 1 upon Z, अब देखे, देखे, इस equal to sign के दोनों देखे, दोनों equal है, और दोनों का base भी same है, तो इससे क्या होगा, कि इसका जो exponent है, वो equal होगा, तो 2 by Y is equal to 1 by X plus 1 by Z, that implies 2 by Y is equal to, अब देखे, यह fraction का addition है, तो यहाँ क्या करते हैं, LC हम ले ले लेते हैं, तो यह होगा, X, Z, और यहाँ पर हो जाएगा X plus Z, अब यहाँ पर देखे, यह 2 का multiplication इससे होगा, और Y का इससे हो जाएगा, तो यह हो जाएगा, 2 X Z, इसका लटू, Y into X plus Z, that implies, अगर हम Y को यही पर्चोड देखे और इसको left side लाएँ, तो यह हो जाएगा, 2 X Z, अपान X plus Z, इसका लटू, Y, अब फ़ड़ा से इसको reverse कर दे रहे हैं, तो यह हो गया, Y सका लटू, 2 X Z, अपान X plus Z, देखे, Y का हमारा value आ गया है, और जो हमारा option दिया हुआ है, उसमें कौन से है यह, option number D.